देखा ये वीडियो? इस वीडियो को देखकर यही कहा जा सकता है कि आखिरकार बिना हाथ के साइकिल कैसे चल पाएगी। लोकसभा चुनाव को लेकर यूपी में राजनीतिक दलों ने तैयारियां तेज कर दी हैं और इसी के मद्देनजर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने यूपी जोड़ो यात्रा निकाली, जिसका शनिवार को लखनऊ में समापन होने वाला है। इस बीच इस यात्रा के दौरान एक दिलचस्प तस्वीरें देखने को मिली, जिसमें कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ajay rai साइकिल की सवारी करते हुए नजर आए। ajay rai का ये वीडियो शेयर करते हुए कांग्रेस ने एक संदेश भी दिया। कांग्रेस ने एक्स पर लिखा, लखनऊ में चल रही यूपी जोड़ो यात्रा में प्रदेश अध्यक्ष ajay rai प्यार का गान गुनगुनाते हुए साइकिल पर सवार होकर चल पड़े। ये दृश्य देखकर सबके मन में एक ही भाव उमड़ा कि साइकिल पर है हाथ सवार, यही है जुड़ने का त्योहार। सही भी है, बिना हाथ के साइकिल आखिर कैसे चल पाई। बता दें कि साइकिल Samajwadi Party का चुनाव चिन्ह है। ajay rai ने भी यात्रा के दौरान अपना साइकिल चलाते हुए वीडियो एक्स पर शेयर किया। उन्होंने इसके साथ ही लिखा, साइकिल की सवारी जुड़ेगा भारत, जीतेगा भारत। यूपी कांग्रेस ने ajay rai के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से 20 दिसंबर को यूपी जोड़ो यात्रा की शुरुआत की थी। ये यात्रा कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की तर्ज पर निकाली गई। यूपी जोड़ो यात्रा अब लखनऊ में है। 6 जनवरी यानी कि आज लखनऊ के शहीद स्मारक पर राजनीतिक संकल्प लेने के बाद इस यात्रा की समाप्ति की जाएगी। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में देखते हुए इंडिया गठबंधन पूरी तरह से एक्टिव मोड में नजर आ रहा है। इस वक्त इंडिया गठबंधन की सबसे बड़ी चुनौती सीट शेयरिंग है। कई राज्यों में कांग्रेस और क्षेत्रीय दल आमने सामने आ चुके हैं। वहीं उत्तर प्रदेश में भी विपक्षी गठबंधन की सबसे बड़ी चुनौती Samajwadi Party और कांग्रेस के बीच सीट शेयरिंग को लेकर आम सहमति बनाने को लेकर है। सूत्रों की माने तो पार्टी ने यूपी में कम से कम 25 सीटों पर चुनाव लड़ने का मन बनाया है। पार्टी ने यूपी में 25 सीटों का चुनाव किया है, तो वहीं कांग्रेस 25 से कम सीटों पर मानने के लिए तैयार नहीं है। कांग्रेस के पिछले प्रदर्शन को देखते हुए Samajwadi Party इतना ज्यादा सीटें देने के मूड में भी नजर नहीं आ रही है। अब बात करते हैं बीएसपी की। इस बीच बसपा को लेकर कई तरह के लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि वो चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन में शामिल होंगी या फिर नहीं। बसपा के भीतर भी इस तरह की बेचैनी देखने को मिल रही है। बसपा सुप्रीमो मायावती आखिर क्या फैसला लेंगी? माना जा रहा है कि मायावती 15 जनवरी को अपने जन्मदिन पर कोई बड़ा ऐलान कर सकती है। इंडिया गठबंधन को लेकर इन दिनों बसपा कार्यकर्ताओं में भी बेचैनी देखने को मिल रही है। कहा जा रहा है कि कार्यकर्ता इंडिया गठबंधन में शामिल होना चाहते हैं। अब उनकी नजरें पार्टी की मुखिया मायावती पर टिकी हैं कि वो गठबंधन को लेकर क्या फैसला लेंगी, क्या वो गठबंधन का हिस्सा बनेंगी या फिर उन्होंने जो अलग चुनाव लड़ने का एक ऐलान कर रखा है वो अपने उसी फैसले पर अटल रहेंगी। इस पूरी खबर को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए news1 india.